हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Uprising Academy में। और हम लोग पहुंच चुके हैं class10 की मैथमेटिक्स लेक्चर सीरीज़ के इकतालीसवें लेक्चर में। पिछले लेक्चर में हम लोगों ने द्विघात समीकरण जो यूनिट नंबर फोर है उसको स्टार्ट कर दिया था। द्विघात समीकरण क्या होता है ये हमने पढ़ा, ओके, और उसके बाद उस द्विघात समीकरण का मूल क्या होता है ये भी हमने पढ़ा। और इस लेक्चर में हम लोग शुरुआत करेंगे द्विघात समीकरण के हल से, है ना। तो बेसिकली ज़्यादा डिफरेंस होता नहीं है द्विघात समीकरण के मूल और उसके हल में। मैं अगर आपको डेफिनेशन बताऊंगा तो आप लोग तुरंत समझ जाएंगे, है ना। द्विघात समीकरण का हल, solution of a Quadratic Equation. Okay, यदि x बराबर a, चाहे a ले लो चाहे अल्फा ले लो, मैं अल्फा लेता हूँ। x बराबर अल्फा एक वास्तविक संख्या है। वास्तविक तो आपको पता ही है ना, ऐसी संख्या है जिनको हम संख्या रेखा पर दर्शा सकते हैं, है ना। The numbers which can be represented on the number line are called real numbers. यदि x बराबर अल्फा एक वास्तविक संख्या है तब x बराबर अल्फा एक बहुपद, बहुपद कह रहा हूं, समीकरण, x बराबर अल्फा द्विघात समीकरण, द्विघात समीकरण हमारा किस टाइप का होता है, a x square plus b x plus c बराबर जीरो, है ना। ये होता है standard form of a Quadratic Equation. Okay, द्विघात समीकरण इसका हल है, हल है या हल कहलाता है, ज्यादा सही रहेगा, हल कहलाता है यदि, यदि हम लोग x बराबर अल्फा इस इक्वेशन में रख दें और एल एच एस बराबर आर एच एस आ जाए, है ना, मतलब x बराबर अल्फा इस समीकरण को संतुष्ट करे, तो a alpha square plus b alpha plus c is equal to zero, ये कंडीशन हो जाए, तब हम लोग क्या बोलेंगे कि x बराबर अल्फा इस दिए गए बहुपात, बहु द्विघात समीकरण का क्या है, हल है। और या x बराबर अल्फा दिए गए द्विघात समीकरण का क्या है, रूट है ना, मूल है। तो कोई फर्क नहीं होता है रूट और हल में, सॉल्यूशन में कोई फर्क नहीं होता है। ओके, ये तो हो गया द्विघात समीकरण का हल किस टाइप का होता है या किस चीज़ को हम द्विघात समीकरण का हल कहते हैं। अब अपना नेक्स्ट प्रोसेस ये होगा कि हम किस तरीके से द्विघात समीकरण का हल ढूंढें, है ना, कैसे निकालें। मैंने आपको बताया था कि कोई भी द्विघात समीकरण बहुपद में जब बताया था, कोई भी द्विघात बहुपद के शून्यक कितने मिलेंगे जितने उसमें x की अधिकतम घात होगी, है ना। अगर द्विघात बहुपद है तो दो शून्यक मिलेंगे, त्रिघात बहुपद है तो तीन शून्यक मिलेंगे, चतुर्घात है तो चार शून्यक मिलेंगे और रैखिक बहुपद है तो एक शून्यक मिलेगा। अब शून्यक मिल तो चाहे जितने जाएं, लेकिन वास्तविक कितने मिल रहे हैं वो हमें देखना है। यहाँ पे शून्यक या रूट या फिर सॉल्यूशन रियल भी हो सकते हैं और इमेजिनरी भी हो सकते हैं ना, वास्तविक और काल्पनिक। तो यहाँ पे हमें सिर्फ वास्तविक वालों को ध्यान देना है, काल्पनिक क्या होते हैं, कैसे निकालेंगे ये बाद में देखेंगे। ओके, तो हम लोग देखने वाले हैं methods of finding the solution of a quadratic equation. द्विघात समीकरण, द्विघात समीकरण दो घात है तो मतलब दो सॉल्यूशन मिलेंगे इसके, है ना, के हल ज्ञात करने की विधियां। ओके, जनरली तीन मेथड्स होते हैं, लेकिन हमको फोकस करना है सिर्फ दो मेथड्स पे। होते क्या हैं ये तो बता ही दूं, है ना। फर्स्ट मेथड होता है ग्राफिकल मेथड, यानी कि ग्राफीय विधि, है ना। हम लोग दिए गए इक्वेशन का ग्राफ बनाएं और वो ग्राफ एक्स अक्ष को जहां पे कट करे वो सॉल्यूशन हो जाएगा, है ना। ग्राफिकल मेथड, ये हो गया फर्स्ट मेथड। सेकंड होता है गुणनखंड विधि, गुणनखंड विधि बोले तो फैक्टराइजेशन मेथड। और चौथी, तीसरी जो विधि होती है वो होती है एक फॉर्मूला लगा के, जिसको हम लोग कहते हैं श्रीधराचार्य का सूत्र, है ना। तो थर्ड मेथड है, क्या बोले इसको, गुणन द्विघात सूत्र विधि।
In English quadratic formula method, है ना। ओके, तीन मेथड है हमारे पास। ग्राफ से हम लोग निकाल सकते हैं, गुणनखंड करके निकाल सकते हैं और द्विघात सूत्र विधि का अप्लाई को अप्लाई करके हम लोग किसी भी द्विघात समीकरण का हल निकाल सकते हैं। तो हम लोग स्टार्ट करेंगे गुणनखंड विधि से, ग्राफी विधि अपने को नहीं पढ़ना है। चलो तो मैं इसको मिटा के गुणनखंड विधि यहाँ पे हेडिंग डालता हूँ और फिर हम लोग आगे का प्रोसेस करते हैं। जब हम लोगों ने बहुपद पढ़ा यूनिट नंबर टू, तो वहाँ पे जब हम लोगों ने द्विघात बहुपद पढ़ा तो उसका शून्यक निकालने के लिए आपने गुणनखंड विधि पढ़ी है, है ना। किसी भी बहुपद में जो बीच वाला टर्म होता है, जो x का गुणांक होता है, उसको ऐसे स्प्लिट करना रहता है कि जोड़ने पर बीच वाला टर्म वापस से आ जाए और गुणा करने पर फर्स्ट और लास्ट टर्म का जो गुणा है वो आ जाए, है ना। तो हम किसी भी द्विघात समीकरण को एक गुणनखंड के रूप में लिख सकते हैं। तो <clears throat> मैं इस चीज़ को यहाँ पे लिखता हूँ, माना a x square plus b x plus c बराबर ज़ीरो एक द्विघात समीकरण है। ओके, तब हम इस समीकरण को दो रैखिक इस समीकरण को दो रैखिक व्यंजकों, लीनियर एक्सप्रेशन, दो रैखिक व्यंजकों के गुणा के रूप में, या गुणनखंड भी सही है, व्यक्त कर सकते हैं। हम किसी भी बहुपद को दो रैखिक व्यंजकों के गुणा के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। माना वो रैखिक व्यंजन, व्यंजक अभीष्ट भी बोल सकते हैं। मान लिया हमने इसको जब गुणे में व्यक्त किया तो हमारे पास दो रैखिक व्यंजक मिले, एक है पी एक्स प्लस क्यू और दूसरा है R x plus S. Okay, और जहां पे P comma R zero के बराबर नहीं है। सोचो क्यों नहीं है। अगर आर ज़ीरो हो गया या पी ज़ीरो हो गया तो ये वाला रैखिक नहीं रह जाएगा, ये सिर्फ कांस्टेंट पॉलिनोमियल बन जाएगा, है ना, कांस्टेंट व्यंजक भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पे एक एक्स रहेगा, यहाँ पे एक एक्स नहीं रहेगा, तो जब मल्टीप्लाई करोगे तो हमें एक्स की घात दो नहीं मिलेगी। जबकि गुणनखंड का यह तरीका होता है कि गुणनखंड करने के बाद जो भी छोटे-छोटे उसके पार्ट्स होते हैं उन पार्ट्स का आपस में गुणा करो तो हमें वापस से पहले वाला इक्वेशन मिल जाए, है ना। ओके, <clears throat> P और आर ज़ीरो नहीं है तथा P Q R and P Q R S, P Q R S चारों अचर राशियां हैं, है ना, ये सारे अचर हैं। तब अगर हमने इस समीकरण को पी एक्स क्यू और आर एक्स प्लस एस में तोड़ दिया है तो ये समीकरण कैसा दिखेगा, है ना। तब a x square plus b x plus c बराबर ज़ीरो, ये हमें क्या इंप्लाई करेगा, इस पूरे की जगह हम इनको दोनों को गुणे में लिख सकते हैं, है ना, क्योंकि गुणनखंड का यही तो मतलब होता है। आर एक्स प्लस एस बराबर का ज़ीरो, है ना। अब अगर हमने किसी समीकरण को दो अलग समीकरणों के गुणे में तोड़ा है, मतलब इसका गुणनखंड किया है, तो इन दोनों को बारी बारी से ज़ीरो के बराबर रखेंगे तो हमें एक्स के मान मिल जाएंगे, है ना। ऐसे तो हम लोग शून्य निकालते थे। तो पी एक्स प्लस क्यू बराबर ज़ीरो एक बार रखेंगे और and R X R X plus S को एक बार ज़ीरो के बराबर रखेंगे। तो यहाँ से हमें x बराबर मिल जाएगा माइनस क्यू बटे पी, ये पहला सॉल्यूशन आ गया, और यहाँ से x बराबर मिल जाएगा माइनस एस बटे आर, ये दूसरा सॉल्यूशन आ गया। दिए गए द्विघात समीकरण के ये दो सॉल्यूशन निकलते हैं अगर हम उस समीकरण को ऐसे दो गुणनखंडों में तोड़ सके तो, है ना। ये थी तो डेफिनेशन कि गुणनखंड विधि का हम लोग अप्लाई कैसे करते हैं। अब हम लोग कुछ एग्जाम्पल्स करते हैं जिनमें इस विधि को लगाएंगे तो बहुत ही आसानी से हमको समझ आ जाएगा। चलो मैं यहीं पे एग्जाम्पल किए दे रहा हूँ, एक बहुत ही सिंपल सा example, suppose it is example number one. हमें एक ऐसा द्विघात समीकरण दे दिया गया जिसके हमें हल निकालने हैं और वो समीकरण है एक्स स्क्वायर प्लस का फाइव एक्स प्लस का सिक्स बराबर जीरो। एक सिंपल सा हमारे पास द्विघात समीकरण है, हमसे इसका हल निकालने के लिए बोला जा रहा है। चलो तो गुणनखंड विधि में हम लोग करते क्या है, इस बीच वाले टर्म को इस तरह से तोड़ते हैं कि जो दो तोड़ने के बाद अलग अलग पीसेस आएंगे उनको अगर हम जोड़ें तो वापस से बीच वाला टर्म मिल जाए और गुणा करें तो फर्स्ट वाले टर्म और फर्स्ट वाले टर्म और लास्ट वाले टर्म के गुणे के बराबर मिल जाए। कैसे? पहले हम लोग फर्स्ट और लास्ट का गुणा करके लिखे तो क्या आएगा, सिक्स एक्स स्क्वायर है ना, सिक्स एक्स स्क्वायर और पाँच एक्स को हमें तोड़ना है, पाँच एक्स को दो पीसेस में तोड़ना है ताकि उनका गुणा करने पे सिक्स एक्स स्क्वायर आ जाए और जोड़ने पे फाइव एक्स आ जाए। ओके, <clears throat> x दोनों जगह रहेगा, ये कॉमन रहता है। पाँच को अगर हम थ्री और टू में तोड़ दें तो three plus two is equal to five and three multiplied by two is equal to six, है ना, तो आसानी से काम बन जाएगा। ऐसे पाँच एक्स को हम लोग तीन एक्स और दो एक्स में तोड़ेंगे। ओके, तो एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स को हम लोग तीन एक्स प्लस दो एक्स लिख देंगे प्लस सिक्स बराबर zero. So this will imply x common ले लें तो x plus three plus two common ले लें तो एक्स प्लस थ्री बराबर zero. Okay, x plus two एक ब्रैकेट में, एक्स प्लस थ्री दूसरे ब्रैकेट में बराबर जीरो। अब हम लोग वही करेंगे, बारी बारी से दोनों को जीरो को बराबर रखेंगे, है ना। तो x plus two will be zero one time and x plus three will be zero another time. तो यहाँ से x बराबर माइनस टू आ गया एक हल, और यहाँ से x बराबर माइनस थ्री आ गया दूसरा हल, है ना। कितना आसान है, बस जो यहाँ पे दिक्कत आएगी आपको इस पांच एक्स को तोड़ने में ही आएगी, जो मिडिल वाला टर्म रहेगा उसको तोड़ने में आएगी। तो अब हम लोग चलते हैं एक <clears throat> चार पॉइंट्स मैं यहाँ पे लिखवाने वाला हूँ, उन पॉइंट्स से कैसे इसको गुणनखंड करेंगे वो समझने। ओके ओके, गुणनखंड करने का जो मेथड है उसको समझने के लिए बहुत ही ज़रूरी ये चार पॉइंट है। अगर आप इनको समझ गए अच्छे से तो गारंटी के साथ कहता हूँ आप लोग एकदम मास्टर हो जाओगे गुणनखंड करने में, है ना। मेन प्रॉब्लम कहाँ आती है मैंने बताया, ये जो बीच वाला टर्म है इसी को तोड़ने में सबसे मेन प्रॉब्लम आती है। ओके, मैंने ये चार पॉइंट्स लिखे हैं, इनका मतलब क्या है और ये एग्जाम्पल्स क्यों लिखे हैं, एक एक करके आपको समझाता हूँ, ध्यान से देखिए। हमें सबसे पहले जो दिया गया समीकरण है, कोई भी समीकरण हो, ये सब है, इनकी तुलना a x square plus b x plus c से करेंगे और यहाँ से ए और बी और सी का मान निकाल लेंगे। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे अगर इसकी तुलना करें x square plus b x plus c से, तो ये क्या देगा, ए बराबर वन दे देगा, बी बराबर सेवन और सी बराबर बारह, है ना। और यहाँ पे ए बराबर वन, बी बराबर माइनस सेवन और सी बराबर बारह, है ना, वन माइनस सेवन बारह। यहाँ पे ए बराबर वन, बी बराबर वन, सी बराबर माइनस का सिक्स ए बराबर वन, बी बराबर माइनस का सेवन एंड सी बराबर माइनस का थर्टी। एक, दो, तीन, चार, चारों इक्वेशंस में मैंने ए बी सी के मान निकाल लिए। अब पहला स्टेप क्या है, यदि ए क्रॉस सी तथा बी दोनों धनात्मक है, मतलब कि हमें ए और सी का गुणा निकालना पड़ेगा और बी को देखना है। तो देखो ए क्रॉस सी निकालो, यहाँ पे कितना आएगा, बारह आएगा, है ना, और बी तो सेवन है ही है। यहाँ पे ए क्रॉस सी कितना आएगा, ये भी बारह आ गया, इस बार बी माइनस का सेवन है। यहाँ पे ए क्रॉस सी कितना आ गया, माइनस का छः, और बी क्या है वन। यहाँ पे ए क्रॉस सी कितना आ गया, थर्टी माइनस का, और बी क्या है माइनस का सेवन। ओके, चारों जगह मैंने ए क्रॉस सी और बी लिख दिया साइड साइड। <clears throat> दोनों अगर धनात्मक है, ए क्रॉस सी और बी दोनों धनात्मक है, देखो यहाँ दोनों धनात्मक है ना, तो क्या कह रहा है, बी को उससे छोटी संख्याओं में, छोटी दो धनात्मक संख्याओं में विभाजित किया जाएगा। अगर ए क्रॉस सी और बी दोनों धनात्मक हैं तो बी को जब हम तोड़ेंगे तो जो दो संख्याएं रहेंगी वो दोनों बी से छोटी रहेंगी और दोनों धनात्मक रहेंगी। ओके, बी से छोटी और दोनों धनात्मक ऐसी कौन सी संख्या है जिनको जोड़ने पर सात आ रहा है और गुणा करने पर बारह। देखो चार और तीन, चार में तीन जोड़ोगे तो सात आ जाएगा और चार में तीन का गुणा करोगे तो बारह। तो इसका मतलब हम लोग यहाँ पे बी को, बी मतलब सेवन है और सेवन भी लिखना पड़ेगा यहाँ पे, इसी को मैं ऐसे कर देता हूँ ऐसे। बी बराबर सेवन को हम फोर और थ्री में स्प्लिट कर सकते हैं, four plus three is equal to seven, four three ज़ा ट्वेल्व, काम बन गया। अब इसको आगे सॉल्व करने की आपकी जिम्मेदारी। नेक्स्ट, यदि ए क्रॉस सी धनात्मक है तथा बी ऋणात्मक है, इस बार ए क्रॉस सी पॉजिटिव आ रहा है और बी निगेटिव आ रहा है, तो उसके लिए अपने पास क्या रूल है, बी को उससे छोटी दो ऋणात्मक संख्याओं में विभाजित करेंगे। देखो यहाँ पे धनात्मक था, यहाँ पे ऋणात्मक आ गया है ना। इस बार बी को जब हम तोड़ेंगे तो वो जिन दो संख्याओं में टूटेगा वो दोनों निगेटिव रहेंगी। Okay, same minus four minus three, देखो माइनस फोर में माइनस थ्री का गुणा करोगे तो माइनस माइनस प्लस बन जाएगा और फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, और माइनस फोर में माइनस थ्री को ऐड करोगे तो माइनस का सेवन, है ना, ये भी सही हो गया। नेक्स्ट, चार पॉसिबिलिटी है अपने पास। देखो या तो एक बार दोनों पॉजिटिव हो सकते हैं ए क्रॉस सी और बी, या तो एक पॉजिटिव एक निगेटिव, है ना, ये पॉजिटिव ये निगेटिव, फिर ये निगेटिव फिर ये पॉजिटिव, फिर या तो दोनों निगेटिव, है ना। ये चार पॉसिबिलिटीज है। हम लोग थर्ड पे आ गए। यदि ए क्रॉस सी ऋणात्मक है तथा बी धनात्मक है तो बी को एक धनात्मक, धनात्मक वाली बड़ी होनी चाहिए तथा ऋणात्मक और ऋणात्मक वाली छोटी होनी चाहिए संख्याओं में विभाजित करते हैं। मतलब बी को ऐसे तोड़ेंगे कि उसमें से एक संख्या धनात्मक होगी पॉजिटिव और दूसरी संख्या निगेटिव होगी, लेकिन जो पॉजिटिव वाली संख्या होगी वो बड़ी होगी और जो निगेटिव वाली संख्या होगी वो छोटी होगी। ओके, अब हमको वन को तोड़ना है एक पॉजिटिव में और एक निगेटिव में। ये वाली बड़ी लेनी है, ये वाली छोटी। तो देखो हमें माइनस सिक्स चाहिए गुणा करने के बाद, है ना? तो थ्री टू जा सिक्स, देखो थ्री तीन में से दो चले जाएगा, एक आ जाएगा, और तीन दूनी छः आ जाएगा, वो भी माइनस का, क्योंकि माइनस और प्लस का मल्टीप्लाई माइनस होता है, है ना। ये भी हो गया बड़ी आसानी से। फोर्थ, यदि ए क्रॉस सी तथा बी दोनों ऋणात्मक हो गए इस बार, तब हम क्या करेंगे, बी को एक धनात्मक संख्या तथा एक ऋणात्मक संख्या में विभाजित करेंगे, लेकिन इस बार जो धनात्मक वाली है वो छोटी हो जाएगी, जो ऋणात्मक वाली है वो बड़ी हो जाएगी। देखो पिछले वाले में धनात्मक बड़ी थी, ऋणात्मक छोटी थी, है ना। इस वाले में पॉजिटिव छोटी है, निगेटिव बड़ी है, है ना। इस बार कंडीशन अपोजिट हो गई। ओके, धनात्मक वाली छोटी रहेगी और ऋणात्मक वाली बड़ी रहेगी। सोचो जल्दी से, छोटी धनात्मक है तो मैं छोटी वाली को इधर लिखता हूँ और ऋणात्मक बड़ी है तो ऋणात्मक वाली को इधर लिखता हूँ। देखो तीस लाना है गुणा करने पे और घटाने पे माइनस सात आना चाहिए। टेन और थ्री, दस तिया तीस और दस में से तीन गए सात, काम बन गया दस और तीन। देखो दस में से तीन चले जाएगा माइनस का सात और दस तिया तीस, है ना। तो चारों एग्जाम्पल्स आसानी से हो गए with the help of these four points. तो इन चारों पॉइंट्स को रिमेंबर कर लो, कहीं पे लिख के हाईलाइट कर लो, क्योंकि बहुत ही ज़रूरी चीज़ें हैं। अगर आपको एक प्रॉपर मेथड चाहिए गुणनखंड करने का तो इसको आप लोग याद कर लीजिए और आप लोग चुटकियों में सारे क्वेश्चंस कर लेंगे, है ना। अब मैं आपको दो चार एग्जाम्पल्स और करवा दूं जिससे कि आपका ये कॉन्सेप्ट एकदम तगड़ा हो जाए, है ना। तो मैं कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स करवाता हूं जो दिखने में थोड़े से टफ हैं लेकिन सॉल्व होंगे बड़े। एग्जाम्पल नंबर टू मैंने ये लिया है और ये पॉइंट्स लिखे हुए हैं ताकि जब हम एग्जाम्पल्स करें तो कौन सा पॉइंट कहाँ पे अप्लाई करना है ये हम लोग देखते जाएंगे, है ना। एग्जाम्पल दिया हुआ है ten x minus one upon x is equal to three. इसको ध्यान से देखो, क्या ये द्विघात समीकरण दिख रहा है? नहीं दिख रहा है ना, x की दो घात कहीं पे नहीं दिख रही है। तो हम इसको पहले चेक करेंगे कि क्या यह एक द्विघात समीकरण है, अगर है तो इसको आगे सॉल्व करेंगे। ओके, सॉल्यूशन देखो, इसके बटे में एक करके एलसीएम लो, कितना आएगा x, है ना, x और वन का एलसीएम x आएगा। वन से x को डिवाइड करोगे x आएगा, ऊपर मल्टीप्लाई करोगे तो टेन एक्स स्क्वायर माइनस का वन is equal to three. अब यहाँ पे हम लोग क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, इसके बटे में एक करके ये cross multiplication, ten x square minus one का गुणा वन से होगा तो सेम वही उतर आएगा, ten x square minus one, और बराबर में एक्स का गुणा थ्री से होगा तो थ्री एक्स, थ्री एक्स को इधर लेते आओ, टेन एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री एक्स माइनस का वन बराबर का जीरो। देखो यहाँ पे ए क्या है दस, बी क्या है माइनस ए माइनस थ्री, और सी क्या है, माइनस का वन। अब ए क्रॉस सी हमें निकालना रहता है, तो ए क्रॉस सी बराबर ten multiply by minus one, that means minus ten. देखो ए क्रॉस सी भी निगेटिव, बी भी निगेटिव, मतलब fourth example, fourth point, A cross C तथा बी दोनों ऋणात्मक हो तो क्या करना है हमें, बी को एक धनात्मक तथा एक ऋणात्मक संख्या में तोड़ना है, धनात्मक छोटी होगी, ऋणात्मक बड़ी होगी, है ना, इतना हमें पता चल गया। चलो सो टेन एक्स स्क्वायर, एक धनात्मक और एक ऋणात्मक, तो मान लो ये वाली धनात्मक रहेगी, ये वाली ऋणात्मक रहेगी। हमें बड़ी वाली संख्या इधर लिखनी है और छोटी वाली संख्या इधर लिखनी है। देखो हम लोग तीन को कैसे तोड़ सकते हैं कि गुणा करने पे दस आए और जोड़ने या घटाने पे दो, क्या है, तीन आए। पाँच और दो में तोड़ सकते हैं ना, पाँच दूनी दस और पाँच में से दो जाएगा तो तीन, है ना। तो five x plus two x minus का वन बराबर का ज़ीरो, इस चीज़ को ब्रैकेट में कर देते हैं, ओके यहाँ से हम लोग आगे आए हैं। माइनस थ्री एक्स को हमने minus five x plus two x में तोड़ दिया, है ना। देखो धनात्मक संख्या छोटी है टू, ऋणात्मक संख्या बड़ी है माइनस पाँच, है ना। कितनी आसानी से हम लोगों ने अप्लाई कर दिया इसे। बस आप लोग अपने दिमाग को फ्रेश रखिए, तेज रखिए गुणा करने में, है ना, गुणा भाग करने में, तब आप लोग जल्दी से सोच लेंगे। अब यहाँ से फाइव एक्स कॉमन ले लेते हैं तो क्या बचेगा, टू एक्स माइनस का वन प्लस यहाँ से वन कॉमन आएगा तो टू एक्स माइनस का वन बराबर का ज़ीरो, है ना। तो एक ब्रैकेट में टू एक्स माइनस वन आएगा, दूसरे ब्रैकेट में फाइव एक्स प्लस वन आएगा। अब यहाँ से बारी बारी से ज़ीरो के बराबर रखो तो टू एक्स माइनस वन बराबर zero and five x plus one बराबर ज़ीरो, तो यहाँ से एक्स बराबर हाफ आ जाएगा और यहाँ से एक्स बराबर माइनस का वन बाई फाइव। ये दो सॉल्यूशन हमें मिल गए, है ना। ऐसे हम लोग सॉल्व करते हैं बड़ी ही आसानी से किसी एग्जाम्पल को, है ना। ओके, अब मैं एक ऐसे क्वेश्चन पे चलता हूँ जहाँ पे हमें कुछ डाटा दिया रहेगा, उसकी हेल्प से पहले एक Quadratic Equation फॉर्म करनी है, बनानी है, उसके बाद उसको हल करना है। तो एक्सरसाइज आई थिंक 4.2 है ncert का, जिसमें से मैं एक ये क्वेश्चन लेने वाला हूँ। एक्सरसाइज 4.2 क्वेश्चन नंबर 6। <clears throat> क्वेश्चन क्या है, एक कुटीर कुटीर उद्योग एक दिन में कुछ बर्तन बनाता है। एक फैक्ट्री है बर्तनों की जहाँ पे एक दिन में कुछ बर्तन बनते हैं। फैक्ट्री क्या सोच लो, गांव में ही कुछ लोग हैं जो बर्तन बनाते हैं। एक विशेष दिन यह देखा गया कि प्रत्येक नग की निर्माण लागत रुपए में उस दिन बनाए गए कुल बर्तनों की संख्या के दो गुने से तीन अधिक है, है ना। एक दिन जितने बर्तन बनाए गए उनको बनाने का जो खर्च था, मतलब एक बर्तन बनाने का जो खर्च था, बनाए गए बर्तनों के दो गुने से तीन अधिक था, है ना। यदि उस दिन की कुल निर्माण लागत रुपए नब्बे थी तो उस दिन निर्मित कुल बर्तनों की संख्या तथा प्रत्येक नग की निर्माण लागत बताइए। ओके, इतना सा डाटा दिया हुआ है।
इससे हमें एक Quadratic Equation फॉर्म करनी है और उसके बाद उसको सॉल्व करना है। सॉल्यूशन, जो बर्तनों पर लगने वाला खर्च है वो किस पे डिपेंड कर रहा है? कुल बर्तनों की संख्या पर, है ना। तो हम लोग मान लेते हैं कि कुल बर्तनों की संख्या x है। अगर बर्तनों की संख्या पता चल गई तो उसके टर्म में हम लोग एक बर्तन के लिए कितना पैसा खर्चा हो रहा है वो लिख लेंगे, है ना। ओके, माना कुल माना उस दिन निर्मित बर्तनों की संख्या बराबर x। माना कि जिस दिन की बात कर रहे हैं उस दिन उन्होंने कुल मिला के x बर्तन बनाए, है ना। तब एक नग की जो निर्माण लागत रहेगी, मतलब बनाने का खर्चा कितना हो जाएगा, x के दो गुने से तीन अधिक, है ना ये। ओके, अब कह रहा है कि जो भी खर्चा आया उस दिन टोटल वो नब्बे रुपए था। एक बर्तन में अगर इतना खर्चा हो रहा है, मतलब एक बर्तन में इतना खर्चा हो रहा है टू एक्स प्लस थ्री, तो एक्स बर्तनों में कितना खर्चा आएगा? प्रश्नानुसार सोचो जल्दी से। एक बर्तन बनाने में x two x plus three रुपये खर्चा आ रहा है, तो टोटल बर्तन बनाने में, एक्स बर्तन बनाने में कितना आएगा? X multiplied by two x plus three, है ना, x multiplied by two x plus three, और ये कितने के बराबर है? नब्बे रुपए के बराबर है, है ना। ये तो क्वेश्चन कह रहा है। अब हम लोग x का multiply two x plus three में करेंगे, देखो क्या आता है। ये टू एक्स स्क्वायर आ जाएगा और ये प्लस का थ्री एक्स आ जाएगा और नाइन्टी को इधर लेते हो, माइनस का नाइन्टी बराबर जीरो। इतना हमें मिल गया। ओके, ए यहाँ पे क्या है, अगर तुलना करें इसके हम x square plus b x plus c से, तो ए बराबर टू है, बी बराबर थ्री है, सी बराबर माइनस का नब्बे है, है ना। तो ए क्रॉस सी क्या आएगा, माइनस का वन एट्टी और बी बराबर थ्री। हम्म, ए क्रॉस सी निगेटिव में है और बी पॉजिटिव में है। पॉइंट नंबर थ्री याद करो, उस पॉइंट में क्या कहता है, अगर ए क्रॉस सी निगेटिव है और बी पॉजिटिव है तो बी को हम एक दो ऐसी संख्या में तोड़ेंगे जिसमें एक संख्या धनात्मक रहेगी और दूसरी संख्या ऋणात्मक, और जो धनात्मक संख्या रहेगी वो ऋणात्मक संख्या से बड़ी रहेगी। मतलब दो दो संख्याएँ टूटी उसमें से एक संख्या बड़ी रहेगी और दूसरी संख्या छोटी रहेगी। जो संख्या बड़ी रहेगी वो पॉजिटिव में रहेगी और जो छोटी रहेगी वो निगेटिव में रहेगी। ओके, तो हम लोग तीन को तोड़ेंगे इस तरह से कि गुणा करने पे 180 आ जाए। अब डायरेक्ट तो आप लोग ऐसे सोच नहीं सकते, तो हम 180 का अगर फैक्टराइजेशन कर लें, फैक्टराइजेशन मतलब जब आप लोग एलसीएम निकालते हैं तो ऐसे ये करते हैं ना, तो देखो इससे और आसान हो जाएगा हमारे, हमारा जो करने का मेथड है और आसानी से निकाल लेंगे। ओके, तो दो बार फिर से करेंगे तो 45 आ जाएगा, फिर तीन से पंद्रह, फिर तीन से पाँच, फिर पाँच से। तो हमारे पास दो दो तीन तीन पाँच। अब अपने पास ये पांच संख्याएं हैं, दो है और दो है और तीन है और तीन है और पाँच है। इन पांचों संख्याओं में से दो ग्रुप बनाने हैं, ऐसे दो ग्रुप जिनको घटाने पर हमें तीन मिल जाए, क्योंकि इनका गुणा करने पे 180 मिलेगा, ये तो हमें कंफर्म हो गया है ना। ओके, तो सोचो तीन चौक बारह, तीन पचे पंद्रह, पंद्रह में से बारह के तीन बन गया। अगर हम इन दोनों को एक साथ ले लें, इन दोनों को एक साथ, तो अपने पास यहाँ से क्या कंडीशन मिल जाएगी, देखो इसको अगर हम यहाँ करें तो टू एक्स स्क्वायर प्लस पंद्रह एक्स माइनस का बारह एक्स माइनस का नब्बे बराबर ज़ीरो बन गया ना। पंद्रह में से बारह चले गया तीन और गुणा कर देंगे तो एक सौ अस्सी। ओके, अब यहाँ से देखो क्या कॉमन लेने लायक है, एक्स कॉमन लेने लायक है, ले ले तो टू एक्स प्लस का पंद्रह आ जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे माइनस सिक्स कॉमन है तो सिक्स टू जा ट्वेल्व और ये प्लस बन जाएगा पंद्रह छक्का नब्बे है ना, बराबर ज़ीरो। तो एक ब्रैकेट में आपको मिल गया x माइनस सिक्स, दूसरे ब्रैकेट में मिल गया टू एक्स प्लस का फिफ्टीन बराबर का ज़ीरो, ये फिफ्टीन है। ओके, अब सब लोगों को पता है कि इसके आगे क्या करना है, दोनों ब्रैकेट को बारी बारी से ज़ीरो के बराबर रखना है। तो जब x माइनस सी को ज़ीरो के बराबर रखा तो x बराबर छः आ गया, एंड जब टू एक्स प्लस फिफ्टीन को ज़ीरो के बराबर रखा तो x बराबर माइनस का फिफ्टीन अपॉन टू आ गया। अब हमने x क्या माना था, बर्तनों की संख्या। तो ये बताओ मुझे कि अगर किसी फैक्ट्री ने एक दिन में कम से कम कितने बर्तन बना सकता है, कोई भी ज़ीरो बनाएगा ना कम से कम, या तो एक बनाया, दो बनाया, तीन बनाया, या तो अगर उसने कम से कम बनाया तो एक भी नहीं बनाया, निगेटिव में तो जा नहीं सकता वो। कोई इंसान बर्तनों की संख्या को माइनस में कैसे बना सकता है? तो मतलब ये वाली x की वैल्यू हम लोग नहीं कंसीडर करेंगे, है ना, क्योंकि ये निगेटिव में है। तो ये वाली x की वैल्यू जो x बराबर छः है ये ट्रू हो जाएगी। तो मतलब उस दिन निर्मित बर्तनों की संख्या बराबर क्या है, छः है, है ना। निर्मित बर्तनों की संख्या बराबर छः। अब बर्तनों की संख्या बराबर छः आ गई तो प्रत्येक नग की निर्माण लागत क्या हो जाएगी? प्रत्येक नग की निर्माण लागत वही करना है, टू एक्स प्लस थ्री में एक्स बराबर छः रख देना है, मतलब कि पंद्रह। पंद्रह रुपए उन्हें लगते हैं एक बर्तन बनाने में, तो छः बर्तन बनाने में पंद्रह छक्का नब्बे। देखो नब्बे यहाँ पे है, मतलब अपना आंसर सही है, है ना। तो ऐसे हम लोग करते हैं किसी भी एग्जाम्पल को जो गुणनखंड से आधारित है। गुणनखंड करने के लिए वही जो चार फॉर्मूले हैं उनको इस्तेमाल कीजिए, आराम से गुणनखंड आ जाएगा। शुरुआत में थोड़ी सी देर लगेगी, ठीक है, घबराइए नहीं। जब आप लोग 10, 15, 12 क्वेश्चन कर लोगे तो आपको खुद ही कॉन्फिडेंस आने लगेगा कि यार मुझे तो आने लगा है ना। तो ठीक है, अब मैं इस लेक्चर को होपफुली यहीं पे ख़त्म कर दूं तो ज़्यादा सही है। ओके, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग बात करेंगे यही गुणनखंड विधि से ही रिलेटेड कुछ एग्जांपल्स की, और उसके बाद में जो प्रोसेस है वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, है ना। तो अगर आप लोगों को मैथ की प्लेलिस्ट एक्सेस करनी नहीं आती, खैर जो पुराने स्टूडेंट्स हैं जो जो रोज़ पढ़ते हैं इस चैनल से, उन्हें तो पता है रोज़ आठ बजे मैं लेक्चर अपलोड करता हूँ। कल मैंने नहीं किया था क्योंकि मैं थोड़ा बिजी था, तो ओके <coughs> आज रात आठ बजे फिर से लेक्चर अपलोड करेंगे। और मैथ की प्लेलिस्ट मैंने चैनल पे दे रखी है, आप लोग मेरा चैनल ओपन करेंगे तो प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाएंगे, दो प्लेलिस्ट हैं, एक शॉर्टकट्स की और एक maths की, जिसमें class10 की मैथमेटिक्स चल रही है, है ना। तो उस प्लेलिस्ट को आप लोग सेव कर लीजिए और एक एक लेक्चर मैं रोज़ अपलोड करते जा रहा हूँ। प्लेलिस्ट का लिंक मैं इस वीडियो के एंड में भी दे दूंगा। आपके सामने एक ब्लू कलर का पैलेट शो होगा जिसमें दो बॉक्सेस बने रहेंगे रेक्टेंगुलर। एक वाले बॉक्स में इसके पहली वाली वीडियो यानी कि लेक्चर नंबर 40 रहेगा और राइट वाले बॉक्स में आपको प्लेलिस्ट दी रहेगी, है ना। तो आप लोग आसानी से एक्सेस कर सकते हैं। बाकी सब्सक्राइब कर लो चैनल को अभी तक अगर नहीं किया है तो। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.